नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। मकर संक्रांति होते के साथ ही बिहार में किसका खरमास के बाद कौन सा दिन आएगा, यह राजनीति के मैदान में एक बड़ा चर्चा का विषय बना हुआ है। दरअसल बिहार में पिछले कुछ समय की अगर हम बात करें तो जो सत्ताधारी Nitish Kumar हैं, इनके लिए इनके ही सहयोगी दलों की ओर से मुसीबतों का अंबार लगाया जा रहा है और इसमें अब एक नया नाम जीतन राम मांझी का भी जुड़ गया है। जी हाँ, जीतन राम मांझी ने भी कहा है कि अगर मैं राज्य का मुख्यमंत्री कुछ और लंबे समय तक होता तो गया के वो क्षेत्र जिन्हें पर्यटन के मानचित्र पर बड़े स्तर पर विकसित और उन्नत होना था, उनका विकास होता। जैसा आज राजगीर मुख्यमंत्री Nitish Kumar के कार्यकाल के दौरान दिन दोगुना चार चौगुना तरीके से विकसित हो रहा है, उसी तरीके से कुछ गया के क्षेत्र भी विकसित होते और गया भी अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों के लिए और ज़्यादा बेहतर तरीके से लोगों के आकर्षण के केंद्र में आता। दरअसल बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी, जो हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के प्रमुख भी हैं, वह मौजूदा सरकार में शामिल हैं। उनके बेटे इस सरकार में मंत्री हैं और उन्होंने इशारों इशारों में गया में ही आयोजित एक कार्यक्रम में मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर ऊपर निशाना साधा है। उन्होंने वहां पे आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान साफ तौर पर कहा कि गया विकास के उन मामलों में उपेक्षित है जिस स्तर पर उसका विकास होना चाहिए। गया को उन मानकों पर विकसित नहीं किया जा रहा है जो उसके लिए गया अपने आप को चाहता है और गया में जिस प्रकार की पहले से ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान है, उस स्तर पर गया का विकास नहीं हुआ है। दरअसल बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी एक मकर संक्रांति महोत्सव को लेकर मोहरर प्रखंड में आयोजित तपोवन महोत्सव में शामिल होने गए थे। इस दौरान ही उन्होंने कहा कि मैं अगर कुछ और दिनों तक मुख्यमंत्री रह जाता तो मोहरर के प्रखंड के इस तपोवन महोत्सव का और बेहतर तरीके से विकास होता। यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि जिस तरीके से आज राजगीर को लेकर के लगातार कई प्रकार के योजनाएं सरकार की ओर से बनाई जाती हैं, वैसी योजनाएं गया को लेकर के नहीं बनाई जाती हैं और विशेषकर तपोवन को लेकर के तो पूरी तरीके से उपेक्षा का शिकार किए हुए हैं। नतीजा है कि तपोवन, जिसमें कि हर वर्ष मकर संक्रांति के अवसर पर पूरे बिहार सहित आसपास के राज्यों से बड़ी संख्या में लोग आते हैं और इस महत्वपूर्ण पौराणिक स्थल पर अपनी आस्था को प्रदर्शित करते हैं, उसका न तो उस तरीके से विकास हुआ है और ना ही इस जगह पर उस प्रकार की सुविधाएं उन्नत हुई हैं। तो उन्होंने एक प्रकार से Nitish Kumar की सरकार के ऊपर इशारों इशारों में यह साफ तौर पर कहा है कि जैसा विकास गया में होना चाहिए वैसा विकास नहीं हुआ है। जबकि दूसरी ओर अगर हम राजगीर की बात करें तो राजगीर को लेकर के उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि राजगीर बिहार में कहीं न कहीं से एक विशिष्टता बोध के तहत लगातार विकसित किया जा रहा है। जीतन राम मांझी का यह इशारा सीधे सीधे मुख्यमंत्री Nitish Kumar के ऊपर रहा और उन्होंने यह भी कहा कि अगर मैं कुछ दिन और मुख्यमंत्री रह जाता, यानी कि जिस प्रकार से उन्हें मुख्यमंत्री पद से हटाया गया था, इसे लेकर के उनके दिल में जो अभी भी एक डाह है वह बार बार वह कहीं न कहीं से प्रदर्शित करते हैं। और एक बार फिर से उन्होंने इसे लेकर के प्रदर्शित किया है कि मुझे कुछ और समय तक मुख्यमंत्री होना चाहिए था, अगर मैं मुख्यमंत्री रहता तो बिहार में जो विकास के बातें अभी की जा रही हैं वह विकास कुछ अन्य तरीके से देखने को मिलता और मेरा विकास सर्वांगीण होता, सभी क्षेत्रों के लिए होता, न कि कोई एक विशेष क्षेत्र के लिए होता। इशारों में जीतन राम मांझी का यह मुख्यमंत्री Nitish Kumar के ऊपर किया गया हमला, अब देखना होगा कि आने वाले समय में किस प्रकार से इस सरकार के लिए क्या कोई नई मुसीबत खड़ा करता है, या फिर जिस प्रकार से कभी राजद के नेता तो कभी अन्य दलों के नेता Nitish Kumar के ऊपर निशाना साध रहे हैं, तो उसी में इन बातों को सुनते हुए Nitish Kumar इसे भी टालते रहेंगे। क्या होगा पूरा, हम आपको सारे अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहें News4Nation पे।